लोगसबद चुनाओं में बीजेपी 240 सीट उपर सिमट कर रह गई है और बहुमत से 32 सीट दूर रह गई है वहीं उसकी सहियोगी पाटियों जेडियू ने 12 और टेडिपी को 16 सीटे हासिल कर ली है चिराख पासवान की लोग जन्शक्ती पाटि ने अपनी सभी पाच सीटों पर जीत दर्च कर ली है बीजेपी अपने दम पर तो सरकार बनाने से दूर रह गई लेकिन एंडिये को पूर्ण बहुमत मिला है लोगसबद के नतीजे सामने आने के बाद आज बैठकों का दौर लोग सब़ चुनाओं के ये नतीजे विपक्ष के लिए भी खुशखबरी लेकर आए हैं दस सालों के बाद पहली बार कॉंग्रिस के परदशन में सुधार हुआ हाला के सौ का आकड़ा पार करने से चूग गई इंडिया गड़ बंदन ने जरूर दो सो का आकड़ा पार क लिया है उसे 231 सीटों पर जीत मिली है कॉंग्रिस को 98 समाजवादी पार्टी को 36 तिरणमुल कॉंग्रिस को 29 डीम के को 22 और शिव सेना यूबीटी को 9 सीटे मिली है बीजेपी ने सबसे खराब परदशन अपने गड़ उतर परदेश में ही किया है प्रदान मंतरी नरिंद सीटों पर शांदार जीत डर्च कर ली है केंद्री ग्रह मंतरी अमी शाहमादी परदेश के पूर मुख्य मंतरी शिवराज सिंग चौहान जैसे ने ताउन ये शांदार जीत डर्च की है आपको बता दें कि देश की कुल 543 लोग सबसे सीटों के लिए 74 मतदान कराए गए कुल 8360 उम्मीदवारों की खिस्मत EVM में कैद हो गई थी अंतिम चरण के मतदान के बाद जादातर एकसिट पोल के पूर्वानुमानों में NDA गडबंदन को 400 पार के परधान मंतरी नरिंदर मोदी के महत्व कांक्शी लक्षे के करीब दिखाया गया वहीं इंडिया गडब